नमस्कार दोस्तों, study with देव YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। काफ़ी लंबे समय बाद एक वीडियो में आप सभी के लिए लेकर आया हूं, क्योंकि दोस्तों बीएससी नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम हो चुका है, उसका रिजल्ट आ गया, काउंसलिंग हो चुकी है, काउंसलिंग का फर्स्ट राउंड का रिजल्ट भी आ चुका है। सभी स्टूडेंट्स सेकेंड राउंड का वेट कर रहे हैं, सेकेंड राउंड भी जल्दी हो जाएगा। लेकिन उससे पहले एक अच्छा मौका है, जिन स्टूडेंट्स को लग रहा है कि उनका सेकेंड राउंड में भी नहीं होगा या होगा तो प्राइवेट कॉलेज मिलेगा और उनको प्राइवेट नहीं लेना, अच्छे गवर्नमेंट कॉलेज से एक मेडिकल डिप्लोमा या डिग्री करनी है, तो मैं एक अच्छा कोर्स है जो दो हज़ार तेईस तेईस चौबीस सेशंस के लिए ही चल रहा है राजस्थान पैरामेडिकल काउंसिल की तरफ से। जैसा कि आप सभी को पता है, बहुत सारे यूट्यूबर्स, बहुत सारे सभी यही बोलेंगे इसका काम जो कोर्स है या जो टाइम पीरियड है वो बहुत ज़्यादा लग जाता है, लेकिन अब ऐसा कुछ नहीं है। पहले दो साल का कोर्स चार साल में होता था, लेकिन अब इतना शॉर्ट कर दिया है RPMC ने, और जब तक आपका बैच आएगा तब तक इसको बहुत ज़्यादा शॉर्ट कर लिया जाएगा। तो दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए जो कोर्स है उसका जो शेड्यूल है वो लगभग दो साल से ढाई साल में कंप्लीट हो जाएगा। तो हम बात करेंगे इसके बारे में कि इसमें एडमिशन की आज लास्ट डेट है और आपके लिए अंतिम मौका है, इसके बाद मौका नहीं मिलेगा। वैसे पॉसिबिलिटी रहती है कि डेट बढ़ जाए, लेकिन पता नहीं। लेकिन अगर आपने फॉर्म नहीं भरा है तो अभी S S I D के थ्रू जाकर आज आप रात बारह बजे से पहले पहले फॉर्म भर सकते हो। राजस्थान पैरामेडिकल काउंसिल की हम बात कर रहे हैं, कौन कौन से इसमें कोर्सेज आते हैं। सभी कोर्सेज में आगामी समय में काफ़ी ज़्यादा वैकेंसी आने वाली है, काफ़ी ज़्यादा गवर्नमेंट स्कोप खुलने वाले हैं, क्योंकि डिप्लोमा की डिमांड, जो डिप्लोमा इसमें हो रहे हैं सभी की डिमांड दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। आपने सुना होगा लैब टेक्नीशियन का कोर्सेज, रेडियोग्राफी का कोर्सेज, या फिर ईसीजी टेक्नीशियन का कोर्सेज, ओटी टेक्नीशियन का कोर्सेज, बहुत सारे कोर्सेज अभी मैं सभी के नाम आपको बताने वाला हूं। तो आप यहां से नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हो। यहां पर लिखा हुआ है अमेंडमेंट काउंसलिंग शेड्यूल 2023-24, यहां से न्यू डेट का नोटिफिकेशन है जो मैं आपको टेलीग्राम पर भी दे दूंगा, और जो इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जब आया था तब मैंने टेलीग्राम पर आपको दे दिया था। देखो दोस्तों, नोटिफिकेशन अगर आप यहाँ देखते हैं, ये उनतीस सितंबर 2023 को नोटिफिकेशन आया था, जिसमें जो विस्तृत विज्ञप्ति थी वो ये वाली थी। इसमें पैरामेडिकल कोर्सेज के बारे में दे रखा था और इसमें लिखा हुआ था कि 1 अक्टूबर से लेके 30 अक्टूबर तक, इकतीस अक्टूबर तक आप अपना आवेदन कर सकोगे। लेकिन डेट को या साइड में कुछ इशू होने की वजह से इस डेट को और एक्सटेंड कर दिया गया था। तो डेट को कब तक एक्सटेंड करा गया वो भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर दोनों नोटिफिकेशन मेरे पास डाउनलोड है, मैंने डाउनलोड आप सभी के लिए कर रखे हैं। तो इसमें आप देखोगे, ये रहा, यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पर देख सकते हो कि कुछ साइड में इशू होने की वजह से इस डेट को कब तक संशोधित किया गया है। तो संशोधित कार्यक्रम के अनुसार इसको 10 नवंबर तक संशोधित किया जाता है, यानी कि आज दिन तक ये फॉर्म आप अप्लाई कर सकते हो। और इसके बाद 17 को इसकी जो प्रोविजनल लिस्ट आएगी वो 17 नवंबर को आ जाएगी। जैसे आएगी टेलीग्राम पर आपको अपडेट मिल जाएगा। जो भी सारी अपडेट है मैक्सिमम अपडेट टेलीग्राम पर आपको दे दी जाती है।
और ये फॉर्म आप ज़रूर भर देना। अगर आपको कहीं भी कोई भी कॉलेज नहीं मिला है तो आपको भरना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बीएससी नर्सिंग के भरोसे आप नहीं बैठ सकते। दिन ब दिन उसमें भी कंपटीशन बढ़ता जा रहा है। ये एक ऐसा मात्र कोर्स है जिसमें देखो बारह तरह के डिप्लोमा करवाता है। सबसे ज़्यादा जो भीड़ आपको देखने को मिलेगी, एक तो इसमें देखने को मिलेगी ब्लड, सॉरी सबसे ज़्यादा भीड़ किसमें देखने को मिलेगी, मेडिकल लेबोरेटरी टेक, लेबोरेटरी टेक्नोलॉजी, और इसके अलावा रेडिएशन टेक्नोलॉजी में सबसे ज़्यादा भीड़ है। बाकी जो बाकी डिप्लोमा है उनमें इतनी भीड़ अभी तक नहीं है। तो आपके लिए अगर चाहो, आप करना चाहो, अभी आप फॉर्म में भरोगे तब ये डिप्लोमा के नाम नहीं भर सकते, लेकिन आप अपना रजिस्ट्रेशन सिंपली कर पाओगे। इसके लिए जो क्वालिफिकेशन है वो रखी गई है tenth plus, ten plus two रखी गई है, यानी कि ट्वेल्थ पास रखी गई है। चाहे आपके पास मैथ सब्जेक्ट हो या बायोलॉजी सब्जेक्ट हो, दोनों ही मैथ और बायोलॉजी वाले इसके लिए एलिजिबल है। तो अपने दोस्तों को जरूर बताएं, कोई मैथ वाला स्टूडेंट्स है जो चाहता है कि मैं मेडिकल फील्ड में आऊँ तो उसके लिए इससे अच्छा ऑप्शन नहीं हो सकता कोई और। और बाकी कोई भी नर्सिंग से, पैरामेडिकल फार्मेसी से रिलेटेड कोई अपडेट आएगी तो टाइम के अकॉर्डिंग मैं आपको प्रोवाइड करवाता रहूँगा। इसमें एज जो एज रखी गई है वो सत्रह ईयर होनी चाहिए आपकी, इकतीस दिसंबर 2023 तक। सीटों की संख्या काफ़ी ज़्यादा है, सीटों की कोई कमी नहीं है। इसकी कंप्लीट जानकारी भी मैं सीटों के अनुसार जब आपसे चॉइस फिलिंग करवाएंगे तब बता दूंगा। इसकी जो फॉर्म फीस है, फॉर्म फीस आप जान लीजिए। फॉर्म फीस जानने से पहले बता दूं, जो टोटल फीस लगती है इसमें वो कितनी लगती है, पैंतीस हज़ार पाँच सौ, पैंतीस हज़ार तो एक लगेगी ट्यूशन फीस, केजन मनी पाँच हज़ार और पंद्रह सौ रुपये आपकी यूनिफॉर्म फीस लगेगी। यही फीस आपकी रहेगी जो college, private and government college में सेम फीस रहने वाली है। चाहे आप प्राइवेट में लो या गवर्नमेंट में लो, आपको गवर्नमेंट में यूनिफॉर्म फीस नहीं लगती, बाकी दूसरी फीस आपकी लगती है। इसके अलावा अभी फॉर्म भरते टाइम आपको U R category, E W S, O B C, M B C के लिए पंद्रह सौ रुपये और एस सी एस टी के अगर कोई कैंडिडेट उनके लिए हज़ार रुपये फॉर्म फीस लगने वाली है। फॉर्म फीस आपको किसी भी हालत में रिफंडेबल नहीं होगी, चाहे कोई भी परिस्थितियाँ हो जाए। काउंसलिंग के लिए रिगार्डिंग अगले इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे दूंगा। सत्रह तारीख को आपका अस्थायी यानी कि प्रोविजनल लिस्ट आएगी, जिसमें आपके नाम में कोई गलतियां वगैरह सब कुछ है वो बताई जाएगी, क्या फॉर्म में कुछ गड़बड़ रही है उसके बारे में जानकारी मिलेगी। इसके अलावा जब आप फॉर्म भर दोगे, जब काउंसलिंग करवाओगे तो आपको दस हज़ार रुपये आपको जमा करवाने होंगे एज काउंसलिंग फीस के तौर पर। वो दस हज़ार रुपये आपके काउंट हो जाएंगे किसमें, आपके आगे जो फीस होगी, कॉलेज फीस होगी, उसमें आपके काउंट कर लिए जाएंगे। तो ये जो तेरह बारह कोर्सेज है, इन सभी बारह कोर्सेज में आप अच्छे कोर्सेज चुन सकते हो। जैसे कि मेरा अकॉर्डिंग सबसे बेस्ट है, एक तो यहाँ पर आ रहा है ईसीजी, और ईसीजी के बाद डायलिसिस टेक्नोलॉजी, क्योंकि आपको पता है किडनी संबंधी बहुत ज़्यादा बीमारियां होने लग गई है और ये भी बहुत ज़्यादा आगे ट्रेंड में आने वाला कोर्सेज है। इसके अलावा यहाँ पर है ऑपरेशन थिएटर टेक्नोलॉजी। तो ये जो तीन चार कोर्सेज हैं इनको आप अच्छी तरीके से प्रेफरेंस दे सकते हो और इनको आप कर सकते हो। बाकी समस्त जानकारी मैं आपको प्रोवाइड करवाता रहूँगा, जो भी जानकारी आगे आती जाएगी। तो दोस्तों छोटा सा वीडियो था और लास्ट डेट आज ही है। एस एस I D के थ्रू आप फॉर्म भर पाओगे। देखो मैं आप बता दूँ, ये तो यहाँ पर डेट है, यहाँ से आप आवेदन लास्ट लास्ट आज ये दस सत्रह तक आप भर सकते हो। मैंने पहला वीडियो बनाया था पिछली बार, तो वीडियो मैं यहाँ डाल दूंगा, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी, आप उसके तहत उसको देख के फॉर्म भर देना। लास्ट डेट है वरीयता, अंतिम वरीयता सूची आपकी अट्ठाईस दिसंबर अट्ठाईस नवंबर को आने वाली है। और आपकी जो काउंसलिंग है, ऑनलाइन जो चॉइस फिलिंग करोगे आप, वो एक दिसंबर से स्टार्ट हो जाएगी। कैसे करनी कैसे नहीं करनी समस्त जानकारी आपको इस चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और अपने साथियों में जरूर शेयर करना। धन्यवाद दोस्तों, टेक केयर।